सलाम नमस्ते, सस्टी काल आदाव, कैसे हैं दोस्तों? मैं हूँ जस, from Samin just, Hair and Make-up Academy, Mumbai दोस्तों, आज का कॉस्चिन है, कि क्या हम बालो को टाइ कर सकते हैं, मतला बान सकते हैं? अगर मैं बानने की बात करूँ तो मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि बहुत सारे लोग अपने बालों पर रबर बैंड लगा लेते हैं या बहुत ताइटली जूड़ा बान लेते हैं तो क्या हम यह कर सकते हैं, तो मेरा आंसर यह है कि हम लोग को यह नहीं करना चाहिए, देखिए घर का काम करना होता है, लंबे बाल है, तो बिल्कुल अफकोस डिस्टर्ब करते हैं, तो आप टाइ करो, देखिए ज्यादा तर खुले रहते हैं, बालों को ऑक्सीजन मिलता है और बालों की ग्रोथ ऐच्छी होती है, लेकिन अगर आप टाइटली टाइए करोगे बालों को, एक तो अक्सीजन नहीं जाता, सबसे पहलए, रूबं सी ओन्सकाइक ढूंता है, यह एंपके भाल क्रोण मिलती बाल जाते हैं, क्युक्त को मैं यहां बाल हमार अभली कहिश आप उसको बहुत टाइटली मत करो हलकर साप क्लच कर सकते हो वह भी टाइम बिंग के लिए जो भी आप काम कर रहे तो काम नप्टा है उसके बाद में बालों को खुला छोलो इसलिए बहुत लंबे बाल मत रखो मैंने तो बहुत हरे लोग को देखा एक गुमा गुमा के ना मतले हें अगर आप बीच में अ देखो उपर के बाल तो बहुत बहुत नहीं करतें तो इसका हो आप बहुत जादा में और शेटे willing आप गूमा के साऔर बेच में बीच में अगर आप देखो, उपर के बाल तो बहुत हैवी होंगे, नीचे के बाल बहुत पतले होंगे, तो वहाँ पे प्रोब्लम आती है, तो वहाँ पे आपको यह ध्यान रखना है, कि बालो को बहुत जादा टाइटली टाइमत करो, अगर करना भी है, तो हलका सा क्लचर लगाओ, और कोशिश करो बालो को अगर छोटा रख सको, अगर आपको बहुत बहुत बालो को इरिटेट करने तो जूड़ा बनाजन से अच्छा है, दूसरा ओप्शन है कि बालो को छोटा कर लो, आप लोग दूसरा ओप्शन में नहीं जाओगे, तो क्लचर आप जरूर लगाओ, इतना आप कर सकते हो अगर बालो की कॉलेटी अच्छी करने हैं और आपको बाल कम नहीं करने हैं, देखो लॉंग टम में, जब आपके बाल कम होते जाएंगे, कम होते जाएंगे, जब बाली नहीं होंगे तो पर टाइ क्या करोगे, वहां पर ना तो कोई स्टाइल होगा, और जब एक बार वो क्या बोलते हैं, जब चडिया चुक गई खेत, तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते हैं, तो मैं आपको यही राय दूँगा, कि बालो को अच्छी से आप ट्रीट करो, लाइटली ट्रीट करो, थोड़ा ओक्सीजन जाने दो, और खुला छोड़ो बालो को तो आपके बालो के कॉलिटी जादा पैतर होगी, तो जैसे मैंने आपको बताया कि फॉलिकल, बेसिकली क्या है, हमारे बालो में से नहीं रूट्स में से बाल भार आगया ना, तो फिर वहां पे री गरोथ नहीं होती, तो इसका ध्यान रखुआए अप, री गरोथ के बढूर डालो वाटसप पे भीजो यही नंबर है वाटसप भीजो कोशिश करूंगा आपके हर कोश्टन का अंसर देने के लिए और ऑनलाइन क्लासिस हमेशा की तरह जरूर कीजिएगा बहुत काम आने वाले हैं बहुत बच्चे बैनिफेट उठा रहे हैं आप मिस्स मत कर द जाते हैं दो गंडे की उसके बात कोश्टन असर रहते हैं पहले सबिक्टिकल होता है कोशना सब्सक्राइड और जो भी आपके डाउट होते हैं वह भी क्लियर होते हैं क्लास के अंदर तो ज़रूर आईएगा और कीजिएगा कोश को मजा आने वाल है थैक्यू सो मअच वा झाल झाल